हेलो फ्रेंड्स, एक नई वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, कल 26 अगस्त में यूएस मार्केट में भारी गिरावट देखने को मिली है। बहुत समय के बाद सभी ग्लोबल मार्केट्स में इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। आखिरी ऐसी गिरावट हमें 16 जून 2022 को देखने को मिली थी। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, नैस्डैक में चार सौ सत्तानवे पॉइंट्स की गिरावट होने के बाद 12,141 पर आ गया है। और ऐसे ही बाकी यूरोपियन मार्केट में भी भारी गिरावट देखने को मिली है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एशियन मार्केट में भी एस जी एस निफ्टी 215 पॉइंट की गिरावट हुई है। एस एंड पी 500 में भी 3.37% करीब 141 पॉइंट्स की गिरावट हुई है। अगर मैं बोलूं ग्लोबल बाजार का टाइम ख़त्म हो चुका था, वरना और भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती थी। पॉवेल जैक्सन की स्पीच के बाद ही इतनी ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है। स्पीच में उन्होंने यही कहा है कि यूएस की इकनॉमी को टाइट मॉनेटरी पॉलिसी चाहिए, आने वाले समय में रेट हाइक लगातार करने होंगे। इसके कारण एक वीकर जॉब मार्केट क्रिएट होगा। इसका कुछ नुकसान बिजनेसेस को भी सहना पड़ सकता है। डेफिनेटली दोस्तों, फेड अगले महीने भी 75 से 50 बेसिस पॉइंट रेट बढ़ाते हुए देखने को मिलेगा। इस कारण से Monday को भारतीय share market में गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलेगी। इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बड़ी गिरावट आपको खरीदारी का मौका दे रही है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.